हाई गाईज वेलकम बैक इन माई यूट्यूब चैनल आएम डिवेक रता आज हम राजस्तान की एक और ब्यूटिफल सिटी उजय पो विजित करने आए जहां पर मल्टिपल लेक्स मॉंटेंज एंड हिस्टोरिकल पैलेस सारे एक ही जगह पर है दोस्तों सबसे पहले जो सहेलियों की बारी जो है वो माराना संगराम सिंग द्वारा बनाया गया है सहिलों की बारी जो है वो महाराजा ने लेडी जो के लिए बनाया था इसमें जो आप देख रहे हैं मल्टिपल फॉंटेंज बहुत सारे फॉंटेंज के अंदर और यह जो फॉंटेंज है यह किसी मोटर के तुरू निकलता है यह यहाँ पे जस्पगल में ही गलेक है वहां है आका ऐसा लगता है फील आता है कि बारिस हो लिए अब कभी भी यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर बारिस जैसे के लिए होती है महाराजा ने अपने बेटी के लिए राज कुमारी के लिए यह फॉंटेंट बनवाया था कि यहाँ ब reliable बार ओल प्रफशने भाठी के लिए के ला funky MRSayo 200 shit के लिए я हूआ ऊ़र अफ दया करहता है क्या है कि टो था है बर देफेष देवे हैं वहाँ उऊ डखा है झाल चाल अब एक्स्ट एक्षिनेशन जो है वो है सिटी पैलेस क्योंकि यहां से बगल में सिटी पैलेस है तो पहले हम सिटी पैलेस विजिट करेंगे तो चली चलते हैं सिटी पैलेस यहिए सिटी पैलेस को लाजेस पैलेस कॉमपलेक्स ही कहा जाता है तो कि यह रजस्थाम का सबसे बारा कमपलेक्स है और इसके अंदर म्यूजियम बाराना प्रताप का और जितने भी राजा हो गए चाहे राजस्थान में उनकी सारी यहां पे टिटेल्स हैं आप सारा चीज यहां पर देख सकते हैं वह हुँती खूबसुरत है इस इस को बनने में 400 साल लगे थे आप एमेजन कर सकते हो कि किसी पैलेस को बनने में 400 इयर्स यहां यह 400 इयर्स लगे थे इसको बनने में यहां पर यह मानना प्रताब जी का कक्ष है उनका समान यहां पर रखा हुआ है वो यह यूज़ करते थे यहां पैलेस से बाहर का व्यू मैंने आपको दिखाया था क्र बाहर कर देता नouse है यहां बाइब आड़ी themes कर दो यहां अ случай कर दो каким का दीनी है अ में पर भीज़ चॉज़ अब भी गुद्यपूर में जितने भी पैलेस हैं उनका सबका मालिकाना हथ रहा के राजप्रवार के पास ही है और हर पैलेस का कुछ जो पार्ट है वो पब्लिक के लिए उन्होंने कोल रखा है तो अब हम पहुंच गए हैं चकदीश टेमपल जिसे 1651 में महारो गुजर आर्किटेक्ट्स के स्टाइल में बनाए गया है यह उद्यपुर का सबसे बड़े मॉन्यमेंट में से एक है अब हम पहुंचे हैं दूद कलाई लेक्ट इसके एक साइट करनी माता का मंदिर और इसके ठीक बगल में ही musical fountain garden है जहां पर साम को musical fountain होता है तो अब यहां से हम लोग चलेंगे कर्णी माता मंदिर कर्णी माता मंदिर जाने के दूर रास्ते हैं या तो हम क्या कहते हैं उसके ठुदू जा सकते हैं रोववे के ठुदू जा सकते हैं या फिर सिडिया चरके जा सकते हैं रोवे से 5 मिनेट का या असकर लगता है जाने में और शीरियों से लगबक आधे गंटे के आसपस लग जाता है क्योंकि चढ़ाई है पहार पे आए करनी माता मंद्री के ठीक पीछे इसको तोबमाले बाबा का दरगा भी कहते हैं यहां से उद्यपूर सिटी का भीयों पहुत अच्छा रिखता है यहां से तो चले अब हम चलते हैं यहां से और लेक पिछॉला चलते हैं लेक पिछओना पर आप बोटिंग कर सकते हैं यहां पर बोटिंग है लागल बोटिंग भी होती है तो आप यहां से बोटिंग का मज़ा ले सकते हैं और बोट के तुरू अब सिटी पैलेस हो गया ताज लिए पैलेस कोड देख सकते हैं चुकिए की रोयल फैमिली के लिए है और 1746 में इसे बनाया गया था प्लाएं दोटार है सब्सक्राइब का देख सकते हैं इसे घ्यान सम्सक्राइब के लिए प्लाइब का देख से सकते हैं की अजया है उले के भाग। सब्सक्राइब आजय करें प्रीमिया हम नहीं पर दोनों टाइप की बोटिंग के मजे लिए यहां पर अगर आप कितने भी देर आके बैठिए नाइट में आपका मन नहीं बढ़ता है अम लोग यहां से सुकरिया सरकल चलेंगे जहां पर फूड स्ट्रीट है वहां पर काकी सारे खाने पिने की शामान मिल जाता है स्ट्रीट फूड वहां पर बेसिकली जो है पाओ पाजी हो गया ठीक है यहां पर बहुत फेमस है खाने पीने के लिए यहां पर हर टाइप का स्ट्रीट फूड आपको मिल जाएगा फूड को मिल जाएप मिल जाता है अब हम पहुंचे मांसून पैलेस इसको सुचंगन पैलेस भी बोलते हैं इसे 1884 में बनाया गया था इस जगह से उद्यपुर का जो भीव है मांसून पैलेस पूरा सिटी का व्यूव आप देख सकते हैं यहां से कर दो तुर आपमयास चलएंगे मारानपरताफ प्रता प्रसमारक यहां पर अपर फीडियों के तरूप भी जा सकते हैं और अपने वेकल से प्रेक्ट करेंगे अब आपको पुरी हिस्ट्री बदाए जाती है अब कि प्रेले हम यूजियू होम लेते हैं उसके बाद आपको पुछ जगह दिखाएंगे जहां आपको मैंने उस टैम पर बताया था कि महाराना प्रताब जी का जन्म हुआ था वहीं पर उनका पारन तो जन्म हुआ था आपको प्रताब कि महारा था दो यहां अब कि महारा था जगए जगए जग्सिटान तो जगए अभाव अब दो चाहाँ इसी जिगर पर light and sound होता है जाहां पर माराना पताप की हिस्ट्री के बारे में पुरा बताया जाता है तो अब हम जिलमिल जिल रिस्टोरेंट है लेक की ज़स्ट पगल में वहाँ पर चलेंगे वहाँ पर हम डिनर करेंगे बहुत टेस्टी काना होता है यहाँ जो मैंने सुना है तो चलिए चलते हैं जिलमिल लेक फिव रेस्टोरेंट दोट सिर्ट छूप्सक पार सूर्णीत कि दूप्सक चाहिए प्लार अप्सक्राइब दूजट अबस्क चाहिए धंक यू